हेलो बहनों एवं भाइयों, नमस्ते। Sajjan Food Journey में आपका स्वागत है। साथियों आज हम बनाएंगे मटर पुलाव। तो चलिए मटर पुलाव बनाना शुरू करते हैं। मटर पुलाव बनाने के लिए ये देखिए हमने एक बाउल बासमती के राइस लिए हैं और इसके साथ में ये देखिए हमने छोटे ये दो बाउल हैं, एक बाउल हरी मटर ली है ताज़ी और गाजर काट ली है हमने। सबसे पहले साथियों भगोने में हम आज हम भगोने में बनाएंगे हलवाई स्टाइल में। हमने पानी गर्म करने के लिए रख दिया है, उसमें दो तेज पत्ता डाले हैं। ये देखिए छः और हमने लौंग डाल दी हैं, छः ये हमने हरी इलायची डाल दी हैं, दो ये बड़ी इलायची डाल दी हैं। और साथियों भगोने में बनाना है, बहुत बढ़िया बनेगी, आज मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए हमने काली मिर्च दस बारह इसमें डाल दी है और इसमें साथियों हम दो चम्मच नमक डालेंगे। हम सीधा नमक इस्तेमाल करते हैं, वो हम दो चम्मच हमने इसमें डाल दिया है। जब तक ये पानी गर्म हो रहा है तब तक ये जो चावल हमने लिए थे इनको हम वॉश कर लेंगे, धुल लेंगे। दो तीन बार पानी से इसको धुल लेंगे। ये देखिए पानी साथियों गर्म हो गया, इसमें ये चावल धुले हुए डाल देंगे। हरी मटर जो हमने छील के रखी थी ये बाउल में, एक बाउल वो डाल देंगे। इसके बाद गाजर जो साथियों काट करके रखी थी छोटी छोटी, एक बाउल छोटा, ये देखिए वो गाजर भी हम इसमें डाल देंगे। और ये सारी सामग्री हम पकाएंगे। आज हम आपको बताते हैं कि भगोने में कैसे बनती है मटर पुलाव, कैसे बनाया जाता है और बहुत ही अच्छा बनता है। और कुकर में तो लोग रख देते हैं, पक जाता है, कभी गल गया कभी नहीं पका, या पानी कम हो गया या ज़्यादा हो गया, लेकिन इसमें आपके पास ऑप्शन रहता है। पानी हमको थोड़ा सा ज़्यादा रखना है और पानी हम निकालेंगे इसका। हम आपको तरीका बताएंगे कैसे निकालते हैं और कैसे ये बहुत अच्छा मटर पुलाव बनेगा। भगोने में मटर पुलाव बनाना आप हम आपको बताएंगे। इसको धीरे से खौलने देंगे, जब ये खौलने लगेगा तो इसको जो है चम्मच से चलाएंगे, इसको चला देंगे तो ये नीचे जो है चिपकता नहीं है। चलाना जरूरी है, बीच बीच में इसको चलाते रहना है ताकि चावल जो है आपस में चिपके ना। इस तरीके से धीरे से इसको चला देंगे। और चूंकि गाजर और मटर हमने पहले डाल दी है तो ये चावल के साथ ही ये भी अच्छे से पक जाएगी, बढ़िया से। गाजर भी बढ़िया पक जाएगी, मटर भी बढ़िया पक जाएगा। और इसको इस तरीके से देखिए बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि चावल बराबर पकें और भी जो सामग्री डाली है वो भी अच्छे से पक जाए। इसमें साथ में ये एक चम्मच जो है हमने गरम मसाला डाल दिया है।
एक चम्मच गरम मसाला हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा चावल है, pulao में बहुत बढ़िया टेस्ट, क्योंकि और चीज़ें हम कुछ नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, तो बहुत बढ़िया मटर पुलाव बनना है। ये देखिए बिल्कुल लाजवाब बन रहा है। अब ये देखिए चावल साथियों लगभग जो है पक गए हैं, पूरे नहीं पकाने हमें, चावल के फूल जाएं उसमें पानी में। उसके बाद देखिए इस तरीके से इसका पानी हम निकाल देंगे और फटाफट बन जाता है, बहुत टाइम नहीं लगता, बहुत जल्दी पक जाता है। ये देखिए एक ढक्कन मैंने उसी भगोने पे रखा और दूसरा एक भगोना नीचे रख दिया और इस तरीके से इसका पानी हम निकाल देंगे। चावल साथियों जो है हम बहुत नहीं पकाना, केवल फूल जाए चावल, समझ लीजिए पक गया बासमती का। ज़्यादा पकाएंगे तो गल जाएगा, ये विशेष ध्यान रखना। और पानी इसका निकालना है, पानी हमें ज़्यादा रखना है। ये देखिए साथियों चावल बिल्कुल पक गया है। अभी जब तक हम इसमें और भी कुछ करना है, फ्राई व्राई करना है, तब तक ये चावल आराम से ढक्कन रखेंगे, पक जाएगा। केवल फुलाना है चावल पानी में, बस इतना ध्यान रखना। ये मटर भी पक जाएगा, गाजर। अब देखिए हम इसमें काजू थोड़े से भून के डालेंगे, क्योंकि हमने काजू नहीं डाले, काजू pulao में अच्छे लगते हैं। ये हम देसी घी इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें। देखिए देसी घी मैंने डाला है। इसमें हम जो है काजू के दो टुकड़े वाले जो काजू है होता है वो हम ले लेंगे, या काजू लेंगे उसके दो टुकड़े बीच से कर लेंगे और उसको फ्राई। ये देखिए काजू हमने इसमें डाल दिए हैं और इनको पका लेना है अच्छे से, ब्राउन होने तक इनको इसमें पका लेना है। या आपके पास फ्राई पैन बड़ा हो तो उसमें आप पका सकते हैं, हम चम्मच में ही हम पका ले रहे हैं इसको। ये देखिए इस तरीके से धीरे से कलर देखिए इनका चेंज होने लगा है। ये देखिए पक गए हैं। अब इनको जो है हम इसमें pulao में डाल देंगे। घी साथियों नहीं डालेंगे, घी अभी हम इस्तेमाल करेंगे, आपको बताते हैं। केवल काजू देखिए हमने निकाल लिए हैं। अब इसमें हम जीरा डालेंगे, जीरा से भी फ्राई करेंगे इसको, pulao को। और जीरा जो है साथियों अच्छे से पका लेंगे, काला नहीं बहुत होने देंगे, लेकिन पका लेंगे, बढ़िया से पक जाए जीरा, जीरा कच्चा ना रहे, ये ध्यान रखें। जीरा को जो है अच्छे से पका लें। अगर ज़्यादा गर्म हो गया हो तो गैस बंद कर दें। देखिए जैसे मैंने गैस बंद कर दी और इसको इसमें डाल दी। ये देखिए अब इसको साथियों pulao जो है ये इसको साइड से हल्के से हल्के हाथ से इसको पलटेंगे। अभी देखिए चावल धुआं निकल रहा है, चावल अभी पक ही रहा है और पक गया है चावल, बहुत बढ़िया चावल पक गया है। ये देखिए अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे धीरे से हल्के हाथ से। ये देखिए एक एक चावल बिल्कुल अलग है और बहुत बढ़िया पक गया है।
फटाफट pulao बन करके तैयार होता है दस मिनट के अंदर। ये देखिए, एक हम उसमें बाउल में सर्व कर लेंगे, भगोने से हटा लेंगे इसको, निकाल लेंगे। ये देखिए एक एक चावल अलग अलग है और बिल्कुल बहुत बढ़िया पका है pulao. फटाफट बन गया, बहुत टाइम नहीं लगा और बिल्कुल साधारण तरीका है। ये देखिए थोड़ा सा धनिया से गार्निश करेंगे इसको। बहुत लाजवाब, बहुत मुंह में बिल्कुल पानी आ रहा है, बहुत ही टेस्टी बना है साथियों। मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छा pulao बन करके एक एक चावल, और ये बहुत अच्छा चावल पक गया है देखिए, और एक एक चावल बिल्कुल अलग है। इस तरीके से आप बनाएं अपने घर पे, बहुत अच्छा बनेगा। तो साथियों ये मेरा बनाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें। यदि चैनल पर नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।